Good morning students, online classes में स्वागत है। आज से आपका जो रिटन वर्क है या जो रीडिंग वर्क रहेगा ऑनलाइन वो आरंभ होता है। तो आज इसमें ये 9th class की फोर्थ पोएम का जो रिटन वर्क है वो आपको मिलेगा। ये आपको जैसे स्क्रीन पर देख रहे हैं पोएम ऊपर हेडर जो हेडर पर डालना है, और ये क्लास 9th जो मैंने लिखा है इसको नहीं लिखना है। ये केवल हम अपनी पहचान के लिए बहुत सारी फाइल फ़ोन में हो जाती हैं इसलिए लिख लेते हैं। उसके नीचे हेडिंग डालेंगे, फिर लाइंस में आकर के टाइटल इंडियन वीवर्स, ये इसका टाइटल जो है इसके आगे लिख लेंगे। बट किसने इसको लिखा है तो उनका नाम है सरोजिनी नायडू। फिर हेडिंग डालेंगे नीचे four lines of the poem, एक पंक्ति छोड़ करके। और ये पंक्तियाँ जो मैंने यहाँ पर लिखी हैं आप ये भी लिख सकते हैं या पोएम में से अपनी मर्जी से दूसरी भी चार पंक्तियाँ लिख सकते हैं जो आपको उचित लगें, जिनको आप आसानी से याद कर सकें। पंक्तियाँ हैं weavers weaving at break of day, why do you weave a garment so gay, blue as the wings of a halcyon wild, we weave the robes of a newborn child. ये आप लिख सकते हैं। स्टैंजास से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसमें ये अब इसमें आपको दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं होगी, क्लास लिखना ही नहीं है, पोएम फिर से डालने की ज़रूरत नहीं है, या डाल भी सकते हैं ऊपर हेडर पर अगले पेज पर डाल सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। और टाइटल या पोएटस ये फिर से लिखने की ज़रूरत नहीं है, इसको नहीं लिख सकते आप, इसको नहीं लिखना, ये पहले ही एक बार लिख लिया कोई बात नहीं है, बाद में नहीं लिखना है। फिर है read the following stanzas and answer the questions given upon them. Stanza को पढ़ना है और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है उनके आंसर ये यहाँ पे देने हैं। क्वेश्चन लिखे हैं, आंसर भी लिखे हैं। हिंट है weavers weaving dot new born child. ये हिंट हमने हिंट लिखा है, इसको आप चाहें तो पूरा स्टेंजा लिख सकते हैं, एग्जाम में पूरा स्टेंजा लिखा हुआ मिलता है। क्वेश्चन फर्स्ट है write the name of the poem from which the above stanza has been taken, who is the poet of this poem. इसका आंसर है the name of the poem from which the above stanza has been taken is Indian Weavers, Sarojini Naidu. Second question है what is the colour of the garment of a newborn child. Answer है इसका the colour of a garment of a newborn child is blue. ये क्वेश्चन दो ही क्वेश्चन थे, यहाँ आपका ये कार्य पूरा हो जाता है। इस पोएम का जो रिटन वर्क है इतना वर्क आप करेंगे। धन्यवाद।